सो गाइस, इस वीडियो में बताने वाले हैं गियर साइकिल में कहां कहां ऑयलिंग किया जाता है और किस तरीका से करना चाहिए, जो कि आपका साइकिल का स्मूथनेस हमेशा बना रहे और ऑयलिंग करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जो कि आपका गियर साइकिल में कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो। जैसा कि ये गियर साइकिल आप देख रहे हैं, आपके पास किसी भी कैटेगरी का कैसा भी गियर साइकिल हो और कौन सा ऑयल का यूज करना चाहिए जो कि आपका गियर साइकिल में कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो और लॉन्ग लास्ट तक चले और गियर साइकिल का स्मूथनेस जो है हमेशा बना रहे। तो चलिए आप लोग को बताते हैं ऑयलिंग किस तरीके से करना है और कौन सा ऑयल का यूज करना चाहिए गियर साइकिल में। वीडियो को पूरा कंप्लीट देखे बिना स्किप किए आप लोग को समझ में आ जाएगा गाइस। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम न्यू ऑयल का यूज़ कर रहे हैं गाइस। आपके पास किसी भी ब्रांड का कैसा भी ऑयल है गाइस, न्यू ऑयल होना चाहिए, जो कि बाइक का इंजन का ऑयल होता है, एकदम न्यू होना चाहिए, जला हुआ नहीं होना चाहिए। इस तरीके का कोई भी आप जो है ब्रांड का ऑयल ले ले जो कि नया होना चाहिए और अपना साइकिल में ऑयलिंग करना है। इस तरीके से कोई आप एक किप वगैरह ले ले, उसमें ऑयल को डाल ले, जिस तरीके से हम आप लोग को दिखाएं, और उसके बाद आप सभी जगह में ऑयलिंग करना है। तो कहाँ कहाँ ऑयलिंग करना साइकिल में, चलिए आप लोग को बताते हैं। आप लोग का ज़्यादा समय वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस, अगर आप हमारे चैनल में न्यू आए हैं और Cycle Related में नॉलेजफुल वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दे, लाइक करना शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस ऑयलिंग करना है ब्रेक का जो क्लच है गाइस, इस चीज़ पर लीवर में ऑयलिंग करना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम इस जगह में ऑयलिंग कर देते हैं। इस जगह में ऑयलिंग कर देते हैं तो आपका रस्ट वगैरह नहीं लगेगा और हमेशा आपका स्मूथनेस बना हुआ रहेगा ब्रेक लीवर का। तो चलिए हम यहाँ पर ही ऑयलिंग कर दिए हैं तो दोनों साइड में बराबर कर देते हैं। इस तरीके से दोनों साइड आपको भी कर लेना है अपना साइकिल का। सो गाइस, तो ये हमारा हो गया कंप्लीट।
उसके बाद गाइस साइकिल को इस तरीके से सुता देना। सुताने के बाद जो है दो दो बूंद ऑयलिंग कर देना है हैंडल में, जैसा कि देख पा रहे हैं हैंडसेट में ऊपर और नीचे दोनों साइड में अच्छा से आपको ऑयलिंग कर देना है, जैसा कि देख पा रहे हैं।
उसके बाद क्या करना, फ्रंट सोकर में इस जगह में ये जो आप कीप देख रहे हैं इसमें लग, जो लगा हुआ है सोकर में, इसको आपको इस तरीके से खोलना गाइस, आसानी से खुल जाएगा जैसा कि देख पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है तीन चार बूंद करके ऑयलिंग कर देना इस तरीके से। देखिए इस तरीके से ऑयलिंग कर देते हैं तो अंदर में जो स्प्रिंग है गाइस वो सही से वर्क करेगा। अगर सही से नहीं कर रहा है तो, और अगर कर रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसमें आपको कभी भी स्प्रिंग जो है जाम नहीं होगा सोकर का। उसके बाद फिर दूसरा साइड में भी आपको इस तरीके से खोल लेना है। अगर इस तरीके से अगर हाथ से नहीं खोल पाते हैं तो कोई स्क्रू ड्राइवर वगैरह का हेल्प ले ले। तो इसमें भी देखिए हम दो दो बूंद ऑयलिंग कर देते हैं, कर दिए। उसके बाद कीप को इस तरीके से लगा देना है गाइस। इससे क्या होगा कि आपका सोकर का स्मूथनेस हमेशा बना हुआ रहेगा। उसके बाद गाइस इस तरीके से साइकिल को उल्टा कर देना है, जैसा कि देख पा रहे हैं जमीन में हम सुता दिए हैं साइकिल को। सुताने के बाद आपको क्या करना है, ये जो बटन ब्रैकेट आप देख रहे हैं यहाँ पर दो दो बूंद ऑयलिंग कर देना है इस तरीके से। यहाँ पर बैरिंग लगा हुआ होता है गाइस। इस तरीके से अगर उल्टा करके अगर आप ऑयलिंग करते हैं तो क्या होगा, ऑयल आपका अंदर तक चला जाएगा और सही से बैरिंग रोटेट होगा और सही से स्मूथ आपका पैडलिंग हो जाएगा। इस तरीके से ऑयलिंग कर लेना है आपको। उसके बाद साइकिल को खड़ा कर लेना है और ऑपोजिट साइड में इस तरीके से ऑयलिंग कर देना है, जिस तरीके से आप देख पा रहे हैं। पैडल में ऑयलिंग कर देना है इस तरीके से।
बढ़िया से पैडल में ऑयलिंग कर दे ताकि अंदर की ओर चला जाए। दोनों साइड पैडल में कर लेना है गाइस। तो इस तरीके से हम दोनों साइड पैडल में कर लिए हैं, जैसा कि देख पा रहे हैं। उसके बाद क्या करना है, फ्रंट ड्वेलर में आपको इस तरीके से ऑयलिंग कर देना है, जिस तरीके से आप देख रहे हैं। यानी सभी जगह में जहाँ पर ये स्क्रू वगैरह है, रोटेट होता है, ड्वेलर काम करता है, उस तरीके से सब जगह में आपको ऑयलिंग कर देना है। जिस तरीके से हम कर रहे हैं नट बोल्ट वगैरह ये सब सारा चीज़ में आपको ऑयलिंग बढ़िया से फ्रेश एकदम कर देना है। सो गाइस, तो यहाँ देखिए ये हमारा ऑयलिंग कंप्लीट हो चुका है फ्रंट ड्वेलर में। फिर आपको रियर ड्वेलर के पास में आ जाना है और रियर ड्वेलर के पास में आपको जहाँ जहाँ मूविंग का ऑप्शन दिख रहा है गाइस, सभी जगह में ऑयलिंग कर लेना है। रोलर वगैरह हो गए, चक्री वगैरह हो गए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इस तरीक़ा से सभी जगह में आपको ऑयलिंग कर लेना है और स्क्रू वगैरह भी कर दें ताकि आपका स्क्रू में रस्ट वगैरह ना लगे अगर साइकिल को अगर आप वॉश करते हैं तो। इससे पहले गाइस अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं न्यू साइकिल किस तरीके से वॉश किया जाता है, पॉलिश किस तरीके से किया जाता है, तो ये वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा दोनों वीडियो का, आप जा करके वहाँ से देख सकते हैं और अपना साइकिल को पॉलिश किस तरीके से करना, कौन सा पॉलिश बेस्ट रहेगा और वॉश किस तरीके से करना है, हम सारा चीज़ बताए हैं। सो गाइस, तो ये देखिए हमारा डुएलर में हो गया है कंप्लीट ऑयलिंग। चैन की ओर आ जाना है और चैन में बढ़िया से ऑयलिंग करना है इस तरीका से। देखिए जिस तरीके से हम आप लोग को दिखा रहे हैं, इस तरीका से आपको ऑयलिंग कर देना है। आपका चैन का जो स्मूथनेस है हमेशा बना हुआ रहेगा और चैन आपका सही से रोटेट होगा, कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा, रस्ट वगैरह नहीं लगेगा, चैन आपका ख़राब नहीं होगा। तो ये देखिए हमने बढ़िया से ऑयलिंग कर दिए हैं। सो गाइस हम आप लोग को दिखा दें किस तरीके से ऑयलिंग करना है गाइस। और आखिर में आ जाता है गाइस चक्का में ऑयलिंग किस तरीके से करना है। चक्का में आप जब ऑयलिंग कर रहे हैं व्हील में, जी गाइस फ्रंट व्हील हो या फिर रियर व्हील हो, अगर आपका साइकिल में डिस्क ब्रेक लगा हुआ है गाइस तो आपको बहुत ही सावधानी में करना है। डिस्क ब्रेक में ऑयल नहीं जाना चाहिए। और डिस्क में अगर आपका ऑयल चला जाता है तो डिस्क का जो ब्रेक है गाइस वो आपका स्लिप करेगा, ब्रेक सही से वर्क नहीं करेगा, काम नहीं करेगा। तो ये चीज़ का ध्यान देते हुए आपको सावधानी बरतते हुए चक्का में ऑयलिंग करना है। तो चलिए हम चक्का में भी ऑयलिंग कर लेते हैं। ऑयलिंग किस तरीके से करना गाइस, सिर्फ दो बूंद, एकदम मात्रा हिसाब से आपको दो बूंद ऑयलिंग करना ताकि डिस्क में ना जाए। इस तरीके से गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम थोड़ा एकदम ऑयलिंग कर दिए हैं। और उसके बाद क्या करना है कि हम अपना चक्का को रोटेट कर ले एक बार, इससे क्या होगा कि ऑयल जो है अंदर की ओर चला जाएगा और डिस्क में नहीं जाएगा। बस सिर्फ दो बूंद करना है। उसके बाद आपको चैन व्हील के साइड में जो चक्का है गाइस यहाँ पर ऑयलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर अगर ज़्यादा भी हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इस साइड में आपका जो है डिस्क लगा हुआ नहीं है। जिधर डिस्क लगा हुआ रहेगा उस साइड में आपको सावधानी से ऑयलिंग करना, डिस्क में ऑयल नहीं जाना चाहिए। फ्रंट व्हील में भी कर लेते हैं ऑयलिंग, जिस तरीके से हम दिखा रहे हैं उस तरीके से ऑयलिंग कर लेना गाइस आराम से, एकदम डिस्क में ऑयल नहीं जाना चाहिए। सो गाइस तो ये देखिए हमारा एकदम जो ऑयलिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। जैसा कि हम आप लोग को दिखाएं कि गियर साइकिल में कहां कहां ऑयलिंग किया जाता है, किस तरीके से करना है, किस चीज़ का ध्यान देना चाहिए। और एक चीज़ बताना चाहेंगे, सब जगह ऑयलिंग करने के बाद कि आप देख पा रहे हैं इस जगह में नट लगा हुआ गाइस, तो नट में भी आप हल्का फुल्का ऑयलिंग इस तरीके से कर दें। अगर आपका इच्छा है तो आप कर सकते हैं और नहीं इच्छा तो फिर मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप ऑयलिंग कर देते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इन फ्यूचर अगर कोई ऐसा प्रॉब्लम होता है इस सब जगह में या फिर नट वगैरह लूज़ होता है तो आसानी से आपका नट खुल जाएगा, आसानी से आप इस जगह में रिपेयर वगैरह हो जाएगा। इसलिए आप जितना भी नट वगैरह देखते हैं साइकिल में, अगर कहीं कहीं होता है तो आप ऑयलिंग कर दें तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी आपका इच्छा आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं।
अगर आप अपना साइकिल को वॉश किए हैं तो वॉश करने के बाद एक घंटा डेढ़ घंटा के बाद आप अपना साइकिल को सब जगह में ऑयलिंग कर दें। इससे क्या होगा कि आपका साइकिल का स्मूथनेस हमेशा बना हुआ रहेगा और बॉयल बायरिंग हो अदर कोई पार्ट्स में कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर आप ऑयलिंग कर देते हैं। वीक में आपको कम से कम जो है दो बार ऑयलिंग कर देना है अपना गियर साइकिल में। इससे आपका गियर साइकिल हमेशा सही रहेगा, सही राइडिंग क्वालिटी भी मिलेगा, स्मूथनेस चलेगा और कोई भी ऐसा प्रॉब्लम जल्दी नहीं आएगा। सो गाइस, अगर चैनल में न्यू आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।